हेलो स्टूडेंट्स आज अब पढ़ांगे सेकेंड चैप्टर दे यूनिट ओफ लाइफ नाइन्थ क्लास बायोलोजी सब्जेक्ट फर्स्ट टॉपिक है देविच वाट इस असेल की है सेल इस दा फंडामेंटल स्ट्रॉक्ट्रल एंड फंक्शनल यूनिट ओफ लाइफ सेल साथी बाडी दा एक एहोजया हिस्सा है जेड़ा की बहुत बेसिक चीज है मननी जान दी अपनी लाइफ में जुन्दरेंड देली सेल दा होना बहुत जुरूरी है इस दा स्मॉलेस्ट पार्ट ओप दा बाडी ओफ एन ओर्गिनिजम साथी बाडी दा जेड़े भी लिविंग बींग्स ने अर्थ ते उनना दी बाडी दा सब तो स्मॉलेस्ट माइनूट पार्टिकल है माइनूट पार्ट है ओर्गिनिजम दा विच जेड़ा की जेड़े अपने आप इंडिबेंडेंटली भी सर्वाइब कार सकते हैं एड और पर्फॉर्मिंग इसेंशल फंक्षन फंक्षन अफ लाइफ यह जड़ी लाइफ दे साथे बहुत निसेस्टी फंक्षन सुन देने ओ भी अपने आप पर्फॉर्म कार सके हैं नेक्स्ट की है एवरी ओर इनार बोड़ी दे सकिन दे ब्रें दे मसल एंड इवन बोन तो लहके हार्डेस्ट और न बोन थीक है बोन तक भी इवन हर एक बोड़ी पार्ट दे वेच अर एक और गड़ी वेच साथे की सेल्स ने सेल्स तो नहीं साथी बोड़ी बनी है इस कंपोज़ड अफ प्रेदेटस अगर गाल करिए ता प्लांठस दे वेच भी प्लांटस दे जन्हें पार्टस ने लीज्व फ्लार रूट और एवन कि उनक्री हाड जडी वुडी स्टेम हुनदिया इज वो दे वेच भी सेल्गी थें सारे पार्टस स्टे ग्लांट np. कलें देध Says नेक्स्ट आपा देखांगे एवरी सेल हैस इस ओन लाइफ हर एक सेल दी अपनी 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 लाइफ स्पैन हुंदा है अपना अपना लाइफ द वे हुंदा है फर्स्ट ओफ ओल एक आल कार देया कि ओल्ड एंड वीक सेल्स द बॉड़ी इस कॉंटिनुवली डाई जड़े साथी बॉड़ी देविच ओल्ड वीक सेल्स ने ओंटिनुवली डाई कार दे रंदेने ते ओंड रिप्लेस होंदे रंदेने विद नूव सेल्स साथी बॉड़ी जे में wear and tear दा प्रॉसेस होंदा है कोई वूंड हो जाए या कोई भी इसट लाग जाए बॉड़ी जोणकि इसे पार आधिए उस पटीकलर बॉड़ी पारर दे जड़े जदो cells dye कार देने या रप्चर होंदेने या विर और टियर होंदे cells टोट दे पाज देने ता उना देव नाल किया new cells replace हो जन देने साथी बोडी दे वेच all organisms including our cells सान्नों इंक्लूड करन दे बाद we start life as a single cell called the egg साथी पूरे organisms जिनने भी अर्थ देने living beings ने साथी बोडी एक single cell तो start होंदिया that is called egg cells are so small very small minute particles होंदे microscopic structures इना नों बोल दे आपा naked eye नाल इनानों नहीं देख साकदे इसलिए अपा naturally ये गल कह साकदे के जड़ी चीज naked eye नहीं देख साकदे ओनों ओधी study करन ली ओदे बारे येच नम्या नम्या inventions करन ली ओदे ली microscopes दी ता load पाई होईगी obvious जी गल ता इनानों detect करन ली इना दे बारे च फर्दर होर जानकारी लेंदे ली कुछ inventions होई या microscopes दी या होन असी ओना दे बारे च श्टड़ी करांगे first microscope दी inventions की इसी इना दे नानाल ही cell दिया discoveries होई या further studies होई या first microscope was constructed by 2H scientist सीगे जड़े first Anthony Vaughan Leone Hawk इना ने first construct किता सी microscope that was a very simple microscope जड़े ए scientist सीगे 2H दे एक ordinary public official सी जड़े की cells दे नाल sorry lens दे बारे च स्टड़ी कार दे सी और microscopic observations करना उना दी एक बहुत hobby सी so according to उना दी hobby ओ किया अपनी hobby दे उते work कर दे गए कर दे गए so finally he constructed 400 100 microscopes उना ने 400 microscopes बनाए जड़े उना ने microscopes बनाए उना दे वेच सिरफ एक single lens यूज कीता जानदा सी जेनों आसी biconvex lens बोल सकते by convex lens दी help दे नाल उना ने जड़े microscopes बनाए उना नो simple microscopes बोल लिया जानदा some of these microscopes had a considerable magnifying power up to 200 times ये जड़े simple microscopes उना ने बनाए इना दी magnification power की सी सिरफ 200 times इना दे नाल अपपा पूरी detailed structure आपा सेल दी नहीं study कार साकदे बट उस टाइम दे according अगर देख आ जाये ता बहुत ज़्यादा helpful होए कुछ studies करन दे लिए next की है इदी उना ने इस तो बाद की है उनाने parts इदी microscope दी part जड़े भी ज़िद्धा ज़िद्धा भी उनाने अरेंज कीते जो जो उनाने attach कीते ओदे बारे थोड़ा दस्या है applied close to the lens first की है जड़ी आई है उनाने close to the lens रखी first side one side जड़ी एदर है lens दे पास उनाने अपनी आई राख के उन्हों देख्या object नो second दूसरी साइड ते की है उनाने ओदे opposite साइड ते कोई object रख्या ते ओधी स्टड़ी किती फर्दर बट ये microscopes बहुत जादे simple सी है सो इस तो बाद उनानों study करनी पही ताके detailed structures find out कार सकन cels थी है next सी Robert Hoek Robert Hoek एक English scientist सी जनाने developed कीता सी microscope with the help of two lens two lens इनाने ले सी उनाने single lens लेा सी इनाने two lens ले सी जे दिनाल किया microscope दी magnification power जादा वाद गी सी greater होगी सी पहला नालो such microscopes वर लेटर नोन एस इनानों थोड़े टाइम बाद compound microscope बोला गया ओवले simple microscope सी इनानों compound बोला गया क्योंके थोड़ी जी इनाने देवेच complexity आगी सी इस तो बाद किया उनने एक या कि in hooks microscope the object to be seen was placed on the stage below and light from an oil flame was thrown on it by means of concave mirror concave mirror दी help दे नाल उनने किया object नों visualize करन दी try किता first उनने किता एक place दे वेच जाके जिते उनने microscope नों रख्या उते किया एक oil flame दी help दे नाल उनने light pie एक object दे उते ते concave mirror दी help दे नाल उनने उधी study किती next किया उस्तो बाद उनने की examine की किता एक cock slice लेई cock slice दे उपर उनने study किती जेडी कि उनननों box like जोदो ओ microscope दे अंडर उननों study कार दे से उननों box like compartments दिख रहे सी स्मिट्री देवेच ता ओधे नाल उननों की लग गया कि जिन इनना देवेच सिरफ box like box like structures देवेच सिरफ एक ता walls ने एक hollow material अंदर कोछ नहीं है उनना देवेच बहुत जादिया improvements आई या ने जिमें के आज कल दे टाइम दे वेच एक कह सकते है अपका electron microscope चाल रहे ने ओधी वज़ादे नाल किया बहुत जादा detailed structures असी पाड़ साकते है next किया invention होई उस्तो बाद electron microscopes दी electron microscopes added further to the unknown facts about cells इनना ने किया जेड़े भी unknown facts रहे गे सी cells दे बारे चे detailed structures नहीं नहीं पढ़ होई या सी साधे कोड़ों पहले दो microscopes केड़े सी light दे compound microscopes ओ जो जो ना दे विच रह गया सी study नहीं कार पाए magnification power beyond जारी सी ता ओदे बेच किया उस्तो बाद next microscope केड़ा बनेया electron microscope जेदी बजादे जेदे बेच कीसी में नहीं सब तो ग्रेटर एदा characteristics कीसी एद च्टू लैक टाइम सी किसे भी cell नो किसे भी object नो study कार साकते है magnify कार के it can give a magnification to over 2 lakh times as against the ordinary compound microscope which which magnifies an object up to a maximum of about 200 times जेदा एक compound microscope सी ओ 200, 2000 times magnify कार दा सी जेदा electron microscope है ओ 2 lakh times ते जेदा एक simple microscope सी ओ सिरफ 200 times ही magnify कार सकदा सी इसकार के compound microscope सी देना बहुत ज़्यादा help मिली cell दे बारे चे study करन दे ली एदे च्किया ordinary compound microscope uses light compound microscope जड़ा सी पिछे पड़ेया ओदे वेच कीसी एक सिरफ light नो यूज कीता जान दा सी glass lens दे उपर जदा के magnify होके image सानू visualize हो ज़न दी सी बट electron microscope जगी है beams of electrons यूज कीते गए जड़े की bent कार दे सी magnet देना नेक्स्ट की है cell theory इन 1838 एक शेल्डन जर्मन दे बॉटनिस्ट सी उनना ने अनौन्स कीता कि एवरी प्लांट इस मेड़ आप ओफ लार्ज नंबर आफ सेल्स उनना ने एक अनौन्स कीता कि जड़े एक प्लांट आ ओदे वेच बहुत सारी नंबर आफ सेल्स हून देया थे he added that each of these cells performed various life processes एक एक सेल जड़ाया लाइफ दे बहुत सारी process परफॉर्म करदा है बहुत सारी functions दे जड़े हरे एक सेल परफॉर्म करदा है a year later एक होर एक जर्मन दे एक जॉलेजिस्ट आए जैननों शेवान थेवडर शेवान बूले जन्दा made similar discoveries in animals जड़े पहला शेल्डन सी मीथियस शेल्डन सी उनना ने जर्मन बॉटेनिस्ट सी इसकार के उनने प्लांट से स्टड़ी की थी बट जड़े थेवडर शेवान सी एक जॉलेजिस्ट सी इननने एनिमल्स टे स्टड़ी की थी इननने डिखलेर करया कि all animals and plants are composed of cells जिमे के उनने कया कि plants देवेच भी सारे cells ही हों दे इनने सेम वेदे वेच बोलता कि एनिमल्स भी प्लांट्स दी तरहां सेल्स तो ही बन देया विच सर्फ एस यूनिट ऑफ स्ट्रॉक्चर एंड फंक्शन जड़ा की सेल असी अल्रेडी पार चुकिया स्ट्रॉक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ इन शॉर्च उनने की कहता एस सारे प्रोसेस नो स्ट्रॉक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ जड़ा सेल बोल्या उनने उनु नाम देखता सेल थियूरी हैविंग बीन प्रॉपोस्ट बाइशिवान एंड चेल्डन एन दोनने सेल थियूरी दिट्ती सी जोने 1858 देवेच इननने एक या कि जेड़े भी सेल्ज सादे बोल्डी इच नमें बंदेने हो प्री एक्जिस्टिंग सेल्स तों ही पैदा हुंदेने इननने त्री मेजर पॉइंट्स दित दे ए जेल्र थियूरी दे वेच जेड़े की ने कि एक सेल्र थियूरी यूरी एक यूरी दिटती। structure of all living things already मैं ता अनुजास चुकी है कि जिमे के cell एक किया basic unit है साड़ी life the structural थे functional भी structure थे विच भी help कार दा थे साड़ी functions थे विच भी second हुना ने key point देता major the cell is the unit of function of all living things cell किया unit of functions था सारे living things था third किया cell arises from pre-existing cells जेड़े cells साड़े bodies already exist कार रहे ने नवे cells उनना तो ही arise हुनते ने ए three points से सीगे major इनना थी cell theory दे उस तो बाद किया what does the cell theory mean cell theory दा मतलब किया take two examples a plant such as a mango and an animal such as a frog दो examples लहिया हुना ने एक animals दे विच frog दी ले ले ली plants दे विच mango दी ले ले structural unit first उनने topic दिता if we take any part of a body of a frog जैसी body किसे भी frog दी कोई body दा part ले ये और any part of mango plant mango plant दा भी अगर कोई भी पार्ट ले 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 and examine it under a microscope it will show a cellular structure इनना दी कोई भी आप a slide बना के चाहे frog दी किसे भी body part दी tissue दी या कुछ कोई भी cell दी या mango plant दे किसे भी part दी कोई भी slide बना के ऐसी अगर microscope दे अंडरों नो study करिये ता एक cellular structure शोओ करांगे दोनों जे देनल किसा नो पता लाग दा है functional unit अगे study कार दे है any function in the body of a frog or in the mango plant is due to the activity in its cell कोई भी function किसे दी भी body चो रहा है चाहे हो animal या चाहे हो plant है यह सिरफ एक cells दी वजा करके ही activities हो रही है आने for example movement of a frog is due to the contractions of muscle cells muscles दे वेच जिमे के सदिया contractions relaxations हो दियाने muscles दे वेच ज़े contractions हो दियाने तासी move कर दे कोई भी body part move कर दा same way दे वेच उनना ने क्या कि frog जड़ी ऐसी example लही सी ओधिया movement किया ओधे muscle cells दे वेच जड़ीया contractions हो दियाने ओधी वजा करके हो दियाने and food is digested by enzymes which the cells of gut secrete जड़ा food सारणा digest हो दे enzymes दी help दे नाल वो क्यों होंदा है क्योंकि सारदे जड़ी गट दे cells ने उसी क्रीट कर दे ने enzymes ultimately कम सारा cells ही कर रहे हैं digested food is absorbed by cells जड़ा food secrete गट दे विच्छों enzymes secrete हों तो बाट digest हो जानदा है digested food फिर absorbed होंदा है ओभी cells दी वजादे करके absorbed होंदा है absorbed food is used up in the cells for various metabolic activities उन साथी body ने जो भी metabolic activities करनी आने ओदे ले वी सानो food दी लोड होंदी absorbed food जदो यूटिलाइज होंदा है बाडी दे थ्रू ओभी cells ही कर देने in a mango plant mango plant दे विच अगर देखे जाए photosynthesis occurs in the cells plants दे विच भी जो जो activities जो जो functions उन देने daily basis दे सिरफ एक cells ही कर देने जिनने भी उनना दे body चलाग लग तरहां दे उनना दी structure दे विच अलाग लग तरहां दे इस ने photosynthesis भी cells देना ली हुन दिया है cells चाहे leaves दे होन चाहे roots दे होन leaves किये leaves roots रूट्स किये water absorb कर दियाने soil तो होते leaves किये photosynthesis sunlight देना food बनन देने third किये cells die and are replaced third part यह ही है कि cells die भी कर देने ते replace भी हुन देने the body of the frog और the mango tree is composed of the millions and millions of cells body जड़ी साथी frog दी है यह कोई भी mango tree दी है यह कोई होर कोई अधर any organisms life human being चाहे कोई भी कोई भी cell है ओ कि यह millions and millions of cells तो बनी है many of these cells continuously die and are replaced by new ones already आसी पाड़ चुकी है three major points of cell theory which many of these cells continuously die कर देने ते replace हुन दे रहें देने new cells देना which are formed by division of younger cells छोटे छोटे यंगर cells divide हुन दे रहें देने तो mature होके किया new cells दी तरह आप्ट कर देने जड़े new cells किया प्राने डाई होए होए या wear and tear वाले cells नो replace कर देने एक ये और life of mango tree started as an egg and a seed respectively fruits होन चाहे कोई ट्री होए चाहे कोई प्लांट होए उना दी एक seed तो ही life इसी सीड ही मिट्टी दे वेच जमीन दे वेच बोनने या ओदे तो किया पूरा प्लांट पैदा हुन दे सेम वे दे वेच एक human being दा बर्थ वी एक single cell तो हुन दा है एग तो हुन दे ओदे ना किया होली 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 इसेल्स डिवाइड कार दे रहन देने तो किया multicellular एक ओर्गिनिजम पाने जन्द है दे एग वेच यही दसेग है कि जड़ा एक एग है single cell होन दे स्टार्टिंग दे विछ बिलकुल बिगेंग दे विछ एक single cell एग किए डिवाइड होन स्टों 25 डीवाइड हों दे विछ डिवाइड सेब्स its पूरा प्लांट बणना शुरू हो जन्द है कि इक multi-cellular tree या plant कोई भी प्रोड्यूस हो जांग है ऐसी अज़ दर टॉपिक सादा एक सेल दी स्ट्रॉक्चर जस्ट शॉर्ट ब्रीफ इन ओफ सेल एंड डिस्कोवरीज ओफ सेल थर्ड की सी इन्वेंशन ओफ माइक्रोस्कोप्स देन लास्ट इस सेल थी नेक्स टॉपिक सेल वो स्मॉल एसी काल करांगे थैंक यू सो मच